हम इस वीडियो में पॉलिनोमियल रिमाइंडर थ्योरम को प्रूव करेंगे। इसे प्रूव करने के लिए हम यहाँ एक उदाहरण से शुरुआत करते हैं। यहाँ हम देख सकते हैं कि अगर एक व्यंजक तीन गुणा x का वर्ग घटा चार एक्स जमा सात को x घटा एक से विभाजित करते हैं तो हमें कोशिएंट तीन एक्स घटा एक मिलता है और रिमाइंडर छह मिलता है। जब हम पॉलिनोमियल लॉन्ग डिवीजन करते हैं तो हमें कैसे पता चलता है कि हमारा रिमाइंडर क्या होगा? जब हम पॉलिनोमियल लॉन्ग डिवीजन करते हैं तो हमें एक व्यंजक मिलता है जिसका पावर डिवाइजर के पावर से कम होता है और वही हमारा रिमाइंडर होता है। अब हम इस f of x को इस तरह लिख सकते हैं, तीन गुणा x का वर्ग घटा चार एक्स जमा सात बराबर x घटा एक गुणा कोशेंट, या यूं कहें कि कोशेंट गुणा x घटा एक। तो ये इस कोशेंट मतलब तीन एक्स घटा एक गुणा डिवाइजर मतलब x घटा एक होगा। अगर हम इन दोनों का गुणन करते हैं तो हमें इसके बराबर प्राप्त नहीं होगा, हमें यहां रिमाइंडर जोड़ना होगा। तो यहां जमा रिमाइंडर मतलब जमा छह लिखते हैं। अब ये बिल्कुल ट्रेडिशनल डिवीजन के एनालॉजी के समान है। मैं इस ट्रेडिशनल डिवीजन एनालॉजी को आपको बताना चाहता हूं। मान लेते हैं कि हमें 25 को 4 से डिवाइड करना है, तो 25 को 4 से डिवाइड करने के लिए हमें 4 को 6 से गुणा करना होगा, मतलब 4 गुणा 6 बराबर 24 होगा। अब इसे घटाने पर हमें रिमाइंडर 1 मिलेगा। दूसरे तरीके से हम इसे इस तरह भी लिख सकते हैं, 25 बराबर कोशिएंट मतलब 6 गुणा डिवाइजर मतलब 4 जमा रिमाइंडर मतलब 1। हमने यहां भी यही काम किया है, लेकिन यहां हमने व्यंजकों यानी एक्सप्रेशन के साथ किया है। हमने इसका proof अभी तक शुरू नहीं किया है। यहां जो कुछ लिखा हुआ है उसे मैंने आपको समझाया है ताकि आप कंफर्टेबल महसूस कर सकें। मैंने आपको बताया कि अगर हम इस डिवाइजर से इस व्यंजक को डिवाइड करते हैं तो हमें ये कोशेंट मिलता है, जिसे यहां इस तरह लिखा है कि ये पूरा व्यंजक बराबर तीन एक्स घटा एक गुणा एक्स घटा एक जमा छह। ये दोनों एक ही बात है और वास्तव में ये सत्य भी है। चलिए इसे थोड़ा एब्स्ट्रैक्ट बनाते हैं। मान लेते हैं कि ये f of x है, तो ये बराबर कोशेंट, यहाँ कोशेंट को q of x मान लेते हैं। मैं इसे दूसरे रंग में लिखता हूं q of x। तो यहां ये q of x के बराबर है, इसलिए f of x बराबर कोशेंट q of x गुणा ये x घटा a के बराबर है। मैं इसे जनरलाइज करने की कोशिश कर रहा हूं, तो यहां गुणा X घटा a लिखते हैं, जमा रिमाइंडर r लिखते हैं। हम जानते हैं कि यहाँ रिमाइंडर कांस्टेंट होगा, क्योंकि रिमाइंडर की डिग्री x घटा a की डिग्री से कम होगी। यहाँ x घटा a की डिग्री एक है तो इससे कम डिग्री होने के लिए इसे ज़ीरो डिग्री होना पड़ेगा। इसलिए ये एक कांस्टेंट होगा जो वास्तव में सत्य भी है। ये किसी भी व्यंजक f of x के लिए सत्य होगा जिसे हम x घटा a से डिवाइड करेंगे। इसे यहाँ लिखते हैं। This is true for any polynomial f of x divided by any x minus a. अब देखते हैं कि अगर हम f of a को इवैल्यूएट करते हैं तो क्या होगा। अगर हम f of x को इस तरह लिखते हैं तो इसे हम इस तरह लिख सकते हैं f of a। मैं इसे दूसरे रंग में लिखता हूँ, f of a बराबर q of a गुणा a घटा a जमा r। अब इसे इवैल्यूएट करने पर a घटा a शून्य के बराबर होगा और जब q of a को शून्य से गुणा करते हैं तो ये पूरा शून्य के बराबर होगा, इसलिए f of a बराबर r होगा। इस तरह हमने Polynomial remainder theorem को proof कर लिया है। मतलब अगर हम किसी भी व्यंजक को x घटा a से डिवाइड करते हैं तो हमें कोशेंट q of x और रिमाइंडर r मिलता है, जिसे हम इस तरह लिख सकते हैं। और अगर हम इसे f of a के लिए इवैल्यूएट करते हैं, मतलब a का मान यहाँ रखते हैं, तो हम देखेंगे कि हमें जो शेष मिलता है वो रिमाइंडर के बराबर होगा और Polynomial remainder theorem हमें यही बताता है।